तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये वीडियो भी आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि Urdu grammar के सबसे इम्पोर्टेंट है तो ये टॉपिक छोटा, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप लोग के एग्ज़ाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा कर देख लीजिए। इस टॉपिक का नाम है Mutradif alfaz, यानी कि इसको इंग्लिश में कहा जाता है Synonyms और हिंदी में कहा जाता है पर्यायवाची शब्द। आप लोग पढ़े होंगे, इंग्लिश में भी पढ़े होंगे, हिंदी में पढ़े होंगे, लेकिन आज आप लोग उर्दू में पढ़ेंगे कि आखिर Mutradif alfaz कहते किसे हैं। और ढेर सारे जो मुतरादिफ़ Important Mutradif alfaz है उसको मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ, जिससे आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी कि आज के इस वीडियो में वो सभी Important Mutradif alfaz पर डिस्कस होने वाला है, जिसमें से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और इसी वजह से आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक बार फिर से मैं आप सभी लोगों को कह रही हूँ कि आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा, पूरा कंप्लीट देखिएगा वीडियो, ताकि एक परसेंट भी इस टॉपिक से कंफ्यूजन ना रहे। हर एक पॉइंट आप लोगों को बेहतरीन ढंग से समझ में आए, और जब Mutradif alfaz से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ कर ना आए, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्टिंग में मैं आप सभी लोगों को कहूँगी कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर कर लेना है। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और अगर आप लोग पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हुए तो बस ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, Urdu grammar class 10 और 12 दोनों क्लास के लिए है ये, ठीक है ना। तो एकदम आप लोग ध्यान से यहाँ पर हमारी बात को समझें। सबसे पहले समझते हैं हम लोग Mutradif alfaz किसे कहते हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि Mutradif alfaz को इंग्लिश में कहा जाता है Synonym और हिंदी में कहा जाता है पर्यायवाची शब्द, यानी कि वे शब्द जो समान अर्थ रखते हैं, यानी कि समान मीनिंग, एक जैसा अर्थ रखने वाला, एक जैसा मीनिंग रखने वाला शब्द जो है ना, वो क्या कहलाता है, हिंदी में पर्यायवाची शब्द कहलाता है और इंग्लिश में Synonyms कहलाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं बोली ख्वाहिश, ख्वाहिश बोलिए या फिर तमन्ना बोलिए या फिर आरज़ू बोलिए, बात एक ही है, तीनों का मतलब एक ही है। तो ये तीनों ख्वाहिश, तमन्ना, आरज़ू, ये तीनों लफ्ज़ का मीनिंग एक है, मतलब एक जैसा है, तो इसी वजह से ये तीनों लफ्ज़ क्या है, एक दूसरे के मुतरादिफ़ है, यानी कि पर्यायवाची है, Synonyms है। उसी तरीके से अगर बात की जाए तकलीफ़, दर्द, दुख, परेशानी, तो ये जितने भी वर्ड मैं अभी बोली, तकलीफ़, दुख, दर्द, परेशानी, इन सब का मतलब है कि हाँ एक जैसा मतलब है कि हाँ परेशानी है, दुख है, दर्द है, गम है, तकलीफ़ है, ठीक है। तो चारों शब्द का मतलब एक ही है। इसका मतलब ये जो चारों शब्द हैं, दुख, दर्द, तकलीफ़, परेशानी, ये एक दूसरे के Mutradif lafz हैं। तो इसी को कहा जाता है उर्दू में Mutradif lafz, ठीक है। तो अब लफ्ज़ का जमा आप लोग जानते हैं, बहुवचन प्लूरल होता है अल्फाज। अल्फाज का मतलब होता है ढेर ढेर सारे अल्फाज। तो देखिए मैं ढेर सारे अल्फाज को यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ और उसका Mutradif alfaz भी लिख दिया गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। मतलब कि यहाँ पर आप हमारी बात को ध्यान से सुनिए। यहाँ पर मैं आप सभी लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि ये जितने भी Mutradif alfaz को मैं बोर्ड पर लिखी हूँ ना, इसी में से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर नहीं पूछे जाएंगे। जो भी लफ्ज़ उठाकर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा वो इन्हीं अल्फाज में से होगा, इससे बाहर नहीं होगा। और इसी वजह से मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि स्टार्टिंग से लेकर ये अंत तक जितना भी Mutradif alfaz को मैं लिखी हूँ उसको तो मैं पढ़कर आप लोग को बताऊँगी, लेकिन उसके साथ साथ आप लोग खुद वीडियो जब ख़त्म हो जाएगा, आप लोग पूरा वीडियो को कंप्लीट देखकर समझ जाएंगे तो स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगी। तो आप लोग जब स्क्रीनशॉट लेकर रखिएगा तो फिर स्टार्टिंग से लेकर अंत तक दो तीन बार इसको ज़रूर पढ़िएगा, रिवीजन करना है ताकि आप लोगों के माइंड में ये सभी Mutradif alfaz जो है ना फिट हो जाए, ध्यान में रहे कि हाँ इस लफ्ज़ का Mutradif alfaz ये ये होता है, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ और आप लोग ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला शब्द मैं लिख दी हूँ, यानी कि लफ्ज़ लिख दी हूँ, ख्वाहिश। ख्वाहिश लिखा जाता है लेकिन पढ़ा जाता है ख्वाहिश, ठीक है। तो यहाँ पर ख्वाहिश है, ख्वाहिश यानी कि ख्वाहिश, ये जो लफ्ज़ है एक जैसा अर्थ रखने वाला शब्द और क्या हो सकता है ख्वाहिश का, तो चाहत। ख्वाहिश बोलिए, चाहत बोलिए, मेरी ख्वाहिश है या फिर मेरी चाहत है कि मैं यहाँ जाऊँ, मैं प्रधानमंत्री बन जाऊँ, ठीक है। तो ख्वाहिश बोलिए, चाहत बोलिए, या फिर आरज़ू बोलिए, या फिर तमन्ना बोलिए, या फिर हसरत बोलिए, ये सभी लफ्ज़, ये सभी अल्फाज का जो मानी है वो एक जैसा है और इसी वजह से आप कह सकते हैं कि ये सभी लफ्ज़ एक दूसरे के क्या हैं, तो Mutradif alfaz हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यकीन। यकीन ये एक लफ्ज़ है यानी कि वर्ड है। अब इसके जैसा, इस बिल्कुल एक ही जैसा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा हो सकता है, तो यकीन बोलिए या फिर एतबार बोलिए, बात एक ही है, मुझे आप पर यकीन है या फिर मुझे आप पर एतबार है। तो यकीन और एतबार एक जैसे अर्थ रखने वाले वर्ड हैं यानी कि लफ्ज़ है। तो फिर ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे, Mutradif alfaz कहलाएंगे। और क्वेश्चन भी आप लोगों के एग्ज़ाम में इसी तरीके से पूछा जाता है, कोई भी एक लफ्ज़ उठा लेगा, जैसे कि अंधेरा। अंधेरा लफ्ज़ का Mutradif क्या होगा, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, तो बताइए अंधेरा का Mutradif lafz क्या होता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, जी हाँ, ये मैं जो अभी पूछी अंधेरा का Mutradif lafz क्या होता है, तो अंधेरा ये क्वेश्चन पूछा गया है, ऑप्शन में दिया था तारीकी, तो अंधेरा बोलिए या फिर तारीकी बोलिए, बात एक ही है, याद रखिएगा। तारीकी का मतलब क्या? अंधेरा, तो अंधेरा बोलिए तारीकी, दोनों एक दूसरे के क्या है? Mutradif lafz है। तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है और वैसे भी मैं आप लोगों को बताते चलूँगी कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो यकीन हो गया, यकीन, एतबार, अकीदा बोलिए, भरोसा बोलिए, फिर इत्मीनान बोलिए, ये से ये सभी जो लफ्ज़ हैं ये एक दूसरे के Mutradif alfaz हैं, ठीक है। अगला लफ्ज़ है बीमारी। बीमारी बोलिए या फिर मर्ज़ बोलिए या फिर रोग बोलिए या फिर अलालत बोलिए या फिर आर्ज़ा बोलिए, ये सभी लफ्ज़ जो है ना एक दूसरे के Mutradif है, यानी कि एक जैसे अर्थ रखने वाले, एक जैसे मानी रखने वाले ये शब्द हैं। तो इसी वजह से ये सभी शब्द, ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएंगे? Mutradif alfaz कहलाएंगे। आगे बढ़ते हैं, खूबसूरत। तो खूबसूरत बोलिए, हसीन बोलिए या फिर जमील बोलिए, ये तीनों लफ्ज़ का मानी एक ही है, ठीक है, मतलब तीनों एक ही जैसे मानी रखने वाले लफ्ज़ हैं, ठीक है। उसी तरीके से रास्ता, रास्ता, सड़क, राह, गली, कूचा, रोड। कूचा यारैन कासी है, जोगिए दिल वहाँ का बासी है, मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ ना, बहुत बढ़िया शेर है ये। तो कूचे का मतलब क्या होता है? सड़क, यानी कि राह, रास्ता, ठीक है, या फिर गली बोलिए तो तो रास्ता, सड़क, राह, गली, कूचा, रोड, ये सभी एक दूसरे के Synonyms है, यानी कि एक जैसे अर्थ रखने वाले लफ्ज़ हैं। आगे बढ़ते हैं, शुरू। शुरू बोलिए या फिर इब्तिदा बोलिए, आगाज़ बोलिए, फिर तमहीद बोलिए, ये सभी लफ्ज़ एक दूसरे के Mutradif, एक दूसरे के Mutradif है। उसी तरीके से अंधेरा का Mutradif क्या होगा? तारीकी, जुल्मत और तीरगी, ये तीनों जो है ना अंधेरे का Mutradif lafz है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर मैं लिख दी हूँ सूरज। सूरज का Mutradif होता है आफ्ताब, शम्स और खुर्शीद, यानी कि सूरज बोलिए, आफ्ताब बोलिए, आफ्ताब बोलिए, शम्स बोलिए, खुर्शीद बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आसमान का Mutradif lafz है गगन, फलक, आकाश। चांद का Mutradif lafz है कमर, माह, महताब। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि चांद का Mutradif क्या होगा, ऑप्शन में दिया था कमर, महताब भी दे सकता है, याद रखिएगा महताब, ठीक है, महताब का मतलब क्या? चांद। आगे बढ़ते हैं, खुशी। खुशी का Mutradif है फ़रहत, मुसर्रत, शादमानी, ठीक है। अकेला का Mutradif है तन्हा, एक, वाहिद, फ़र्द। अकेला बोलिए, तन्हा बोलिए, अकेला का मतलब एक जैसा मानी रखने वाला शब्द एक भी है, ठीक है, तो एक, वाहिद, फ़र्द, ये सभी Mutradif हैं। चमन का Mutradif है बागीचा, फुलवारी, गुलशन, तो ये एक दूसरे के Mutradif हो गए। बाग का Mutradif है गुलशन, चमन, गुलजार, ठीक है। चमन का बागीचा, फुलवारी, गुलशन, और चमन का Mutradif बाग भी कह सकते हैं, तो बाग, गुलशन, चमन, गुलजार बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आराम का जो Mutradif lafz है वो है राहत, सुकून, चैन। उसी तरीके से यहाँ पर है उम्मीद। उम्मीद ये जो लफ्ज़ है इसका Mutradif होगा भरोसा, आरज़ू या फिर आस। मुझे आशा है, मुझे आस है, मैं आस लगाए बैठी हूँ या फिर उम्मीद लगाए बैठी हुई हूँ, आप लोग सुने होंगे। तो उम्मीद, आस, भरोसा, आरज़ू, ये एक दूसरे के Mutradif lafz कहलाएंगे। रंज का Mutradif है अफसोस, गम, तकलीफ़, दुख, मलाल। हंसी का Mutradif है कुहकुह, मुस्कुराहट, तबस्सुम। स्कूल का Mutradif है मदरसा, दरसगाह, कॉलेज। दोस्त का Mutradif है रफ़ीक, सदीक, साथी, नदीम। ये सभी दोस्त का Mutradif है। दोस्त बोलिए, फिर रफ़ीक बोलिए, या फिर सदीक बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। घर का Mutradif है मकान, आशियाना, झोपड़ी, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली ये जो Important Mutradif alfaz थे, इसका मैं लिस्ट तैयार की थी कि हाँ ये ये इंपॉर्टेंट है, इससे आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन जहाँ जहाँ से पूछे गए। देखिए ये अंधेरे का पूछा गया है, एक चांद का पूछा गया है, हालांकि अकेला का भी पूछा गया है, खुशी का भी पूछा गया है। देखिए जो जो आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है वहाँ पर मैं बॉक्स में बना दे रही हूँ। चांद, खुशी का पूछा गया है, अकेला का पूछा गया है, वो अंधेरा का तो पूछा ही गया है। उसके बाद से यहाँ पर सुनिए, बीमारी का भी पूछा गया है कि बीमारी का Mutradif क्या होगा, ठीक है। उसके साथ साथ मैं और बता दे रही हूँ, रंज, रंज का भी पूछा गया है कि रंज का Mutradif क्या होगा। और रंज के साथ ये हो गया यकीन, यकीन का पूछा गया है। बस ये सारे आप वो सभी लफ्ज़ हैं, मतलब Mutradif alfaz है जिससे आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और उसके अलावा भी मैं इंपॉर्टेंट लिख दी हूँ, तो ये याद रखिएगा, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक दो तीन बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा ताकि रिवीजन हो जाए, ठीक है। तो ये सारे Important Mutradif alfaz थे और ध्यान में रखिएगा, इसी से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर तो आने वाला है नहीं, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले भी सकते हैं। हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़े, सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पर आज की क्लास का पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए, I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। जो कुछ भी आज के इस वीडियो में आप लोगों को पढ़ाया गया है, समझाया गया है, अगर समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक तो बनता है। अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और एक बार कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा कि हाँ आज का क्लास एकदम ज़बरदस्त था, समझ में आया। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए इसी बात पर। व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है चारों तरफ शेयर कर दीजिए, ग्रुप में स्टेटस हो सके तो लगा दीजिएगा, जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।